ये आपको बता दें, डिस्कस कर दें जो है कि हम लोग का जो शेड्यूल रहे हो, हो रहेगा अभी जो है, मतलब जो हम लोग को जो कंटिन्यूटी जो मेंटेन रहेगी वो कैसे रहेगी, हम लोग को किस हिसाब से पढ़ना है, तो उसका आपको एक शेड्यूल आज बता दे रहे हैं। तो सबसे देखिए अभी जो हम लोग की जो सीरीज़ चल रही है वो चल रही है वर्ब की चल रही है। <clears throat> जो हम लोग की सीरीज़ चल रही है वो किसकी चल रही है, वर्ब की सीरीज़ चल रही है। जब ये वर्ब टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, हेल्पिंग वर्ब हो जाएगा जब, तो हेल्पिंग इसके बाद जो है क्वेश्चन आपको कराए जाएंगे, कम से कम 75 क्वेश्चन जो रहेंगे, जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस रहेंगे, और उसके बाद 100 प्लस जो आपके रहेंगे वो आपके रहेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रहेंगे। सिर्फ किसके रहेंगे, वर्ब के रहेंगे। उसके बाद जो टॉपिक पढ़ाएंगे आपको वो रहेगा आपका सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, ये भी एक वर्ब का ही पार्ट है। तो जब इसमें भी वही सेम काम रहेगा, इसमें जब ये टॉपिक जब हमारा कंप्लीट हो जाएगा, इस टॉपिक को कंप्लीट होने के बाद जो आपके मिनिमम मिनिमम जो है 150 क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस के रहेंगे, आपके 150 क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस के रहेंगे और 150 क्वेश्चन आपके रहेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रहेंगे। ये हमारा शेड्यूल रहेगा। पहले कोई टॉपिक कंप्लीट पढ़ाया जाएगा, उसके बाद उसी टॉपिक के 200, 250, 300, 100, 100 क्वेश्चंस आपको कंप्लीट करवाए जाएंगे जो एग्जाम के लेवल के एग्जाम में आ रहे हैं। उसके बाद अगला जो हमारा टॉपिक रहेगा वो टाइम एंड टेंस का रहेगा, जो कि ये इसलिए पढ़ा रहे हैं टाइम एंड टेंस का टॉपिक क्योंकि ये वर्ब से लिंक टॉपिक है, एक दूसरे के छोटे बड़े भाई हैं, ऐसे समझ लीजिए आप जो है। तो ये टॉपिक एक दूसरे से क्या है, बहुत लिंक टॉपिक है। तो इस टॉपिक के फ़ौरन बाद हम लोग आ जाएंगे टेंस पे आ जाएंगे, टाइम एंड टेंस पे आ जाएंगे। टाइम एंड टेंस का जो टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद ये वही रूल अपनाएंगे, आपको जो है प्रीवियस पहले प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको करवाएंगे, उसके बाद आपको इस टॉपिक के कम से कम 200 200 प्लस आपको क्वेश्चन करवाएंगे जो 2011 से लेकर 2023 तक के इस एग्जामों में आए हुए क्वेश्चंस हैं, उस, उसको हम करवाएंगे। उसके बाद सेकंड थर्ड आपका है नरेशन। नरेशन का मतलब होता है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट नरेशन। आप उसको उसके बाद अगला जो सीक्वेंस रहेगा आपका नरेशन का रहेगा। नरेशन के बाद जो क्रम रहेगा वो किसका रहेगा, वॉइस का रहेगा, मतलब एक्टिव एंड पैसिव वॉइस। क्योंकि ये चार, ये इसलिए हम ऐसा करा रहे हैं क्योंकि ये जो हमारे चारों टॉपिक हैं, ये जो हमारे चार टॉपिक हैं, ये सभी जो है यहाँ से लेके यहाँ तक एक दूसरे से लिंक्ड टॉपिक हैं। ये टॉपिक आपको एक साथ पढ़ेंगे तभी जाके एक ये चार टॉपिक कभी भी कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। तो इसीलिए इन टॉपिक को पहले पढ़ाने के बाद फिर नेक्स्ट टॉपिक पे आपके आएंगे जो है, नेक्स्ट टॉपिक जो रहेगा वो रहेगा आपका फंडामेंटल्स ऑफ इंग्लिश। क्या रहेगा, फंडामेंटल्स ऑफ इंग्लिश। इंग्लिश की बेसिक बेसिक चीज़ें पहले बताएंगे। इसके बाद जो है पहले बताएंगे लेट, लेटर क्या होता है, वर्ड क्या होता है, फ्रेज क्या होता है, क्लॉज क्या होता है, सेंटेंस के बारे में बताएंगे, <clears throat> सब्जेक्ट क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट क्या होता है। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें बताएंगे जो हमारे बेसिक हैं इंग्लिश में, ग्रामर में क्या है, बेसिक है, जिनके बेस पे हम जो है आगे इन ग्रामर के टॉपिक्स को क्लियर करेंगे जो है उसको आपको बताएंगे। उसके बाद का हमारा टॉपिक स्टार्ट हो जाएगा नाउन का स्टार्ट हो जाएगा, जो बहुत ही ब्रॉड टॉपिक है।
और नाउन का संबंध भी वर्ब से ही है। अगर आपका वर्ब क्लियर है तो आप आप जो है नाउन क्लियर तो वर्ब समझ जाएँगे आप। तो उसके बाद जो अगला टॉपिक रहेगा नाउन का रहेगा। नाउन के बाद हम लोग पढ़ेंगे प्रोनाउन के बारे में पढ़ेंगे जो है। प्रोनाउन के बाद नेक्स्ट टॉपिक आपका रहेगा सीक्वेंस हमारा चलेगा, एडजेक्टिव रहे, एडजेक्टिव रहेगा। एडजेक्टिव के बाद क्योंकि हम वर्ब पढ़ चुके हैं, जब वर्ब पढ़ चुके होंगे इसके पहले तो वर्ब को छोड़ दिया जाएगा। वर्ब के बाद उसके बाद क्या हो जाएगा हमारा एडवर्ब रहेगा। एडवर्ब के बाद आपका क्या रहेगा, प्रेपोजिशन के बारे में बताएंगे। और ये जो सब हर टॉपिक के में मिनिमम जो क्वेश्चन करवाएंगे वो मिनिमम क्वेश्चन जो रहेंगे 150 से प्लस ही रहेंगे। 200 भी हो सकते हैं, 250 भी हो सकते हैं, 300 भी हो सकते हैं। ईच टॉपिक के जो आपको क्वेश्चंस करवाएंगे वो आपके मिनिमम 150 रहेंगे, 150 से प्लस ही रहेंगे। उसके बाद आपका टॉपिक रहेगा कंजंक्शन का, बताएंगे सबका काम के एकदम बेसिक से बताएंगे, आपको याद करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी, बस एक बार आपको समझना रहेगा चीज़ें। और ये जो हम लोग को टॉपिक पढ़ेंगे, ऐसा नहीं कि हम लोग समझने के लिए पढ़ेंगे, समझेंगे तो बोलेंगे भी, लेकिन जो हमारा एसएससी ले, लेवल का एग्जाम होता है, क्योंकि सबसे टफ वनडे का जो एग्जाम होता है वो एसएससी का होता है। सबसे टफ जो इंग्लिश आती है वो एसएससी में आती है, वो हम लोग जो पढ़ेंगे एसएससी सीजीएल मेंस लेवल का पढ़ेंगे, मेंस लेवल। इस इस लेवल का अगर हमको तैयार हो जाएगा तो हमारे कोई भी एग्जाम हो, चाहे वो एसएससी का हो, बैंक का हो, कोई भी एग्जाम जिसमें इंग्लिश आती हो, वो सभी एग्जाम आपके क्लियर हो जाएंगे। हम किस किस लेवल की पढ़ाई करेंगे, हम लोग एसएससी सीजीएल मेंस लेवल की हमको पढ़ाई करना है, तब जाके हम लोग का क्वेश्चन जो चीज़ें रहेंगी। और आपको ये भरोसा दिलाते हैं, आपको जो याद नहीं करना पड़ेगा, सब चीज़ें आपको क्लास में याद हो जाएंगी। उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक रहेगा हमारा वो रहेगा आर्टिकल का रहेगा, ए एंड दा के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद अगला क्वेश्चन टैग के बारे में बताएंगे, वो क्वेश्चन टैग होता क्या है बेसिक से बताएंगे। उसके बाद जो अगला टॉपिक रहेगा वो रहेगा कंडीशनल सेंटेंस का रहेगा, ये भी सेंटेंस का एक पार्ट है, टेंस का भी एक पार्ट ही है। अगला जो टॉपिक रहेगा आप रूल ऑफ इन्वर्जन, ये आपका एडवर्ब का पार्ट एक है, इसको बताएंगे आपको। जो उसके बाद जो बताएंगे वो बताएंगे पी क्यू आर एस, इन सभी का रोल एग्जाम में ज़्यादा हो रहा है। पी क्यू आर एस इसका मतलब सेंटेंस अरेंजमेंट की बता बातें बताएंगे आपको, कैसे सेंटेंस कैसे अरेंजमेंट किया जाए, अरेंज किया जाए। उसके बाद आपको अनसीन पैसेज बताएंगे, कैसे अनसीन पैसेज को सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट उसके बाद रहेगा क्लोज टेस्ट रहेगा। क्लोज टेस्ट के बारे में आपको मिसलेनियस जो बचा रहेगा, हो सकता है कुछ छूट जाएगा, बच जाएगा, उसके बारे में बताएंगे। तो ये रहेगा हम लोग का शेड्यूल। और जो भी टॉपिक कंप्लीट होंगे, कंप्लीट होने के बाद मिनिमम 75, 100, 150 आपको करवाएंगे, प्रैक्टिस क्वेश्चन करवाएंगे। और नियरली इतना ही प्रीवियस ईयर सीजीएल के, सीपीओएसआई के, एमटीएस के, सीएचएसएल के और अन्य एग्जामों में जो क्वेश्चन आए हुए इसके क्वेश्चन सॉल्व करवाएंगे। तो ये हमने आपको शेड्यूल बता दी, इसी शेड्यूल से हम लोग की सीरीज कंटिन्यू हो जाएगी। हम लोग को जो वर्तमान में सीरीज चल रही है वो चल रही है वर्ब की। वर्ब के बाद आपका हमने सीक्वेंस बता दिया, सब्जेक्ट व एग्रीमेंट होगा, एग्रीमेंट के बाद एग्रीमेंट के बाद जो आपका टेंस स्टार्ट हो जाएगा, यह हमारा सीक्वेंस रहेगा। आप लोग सभी वीडियोस को बहुत आराम से देखिए, बहुत जल्दबाजी में नहीं, हर चीज़ बहुत सीक्वेंस से चल रही है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, हम बात करते हैं फिर जो है अगले टॉपिक पर बात करते हैं।